नमस्ते, मैं हूं Shilpa. Welcome to easy cooking with Shilpa. Cutlet बहुत तरह से बना सकते हैं, जिसमें मेन इंग्रेडिएंट चिकन, मटन या वेजिटेबल्स यूज कर सकते हैं। ये बाहर से तो बहुत ही क्रिस्पी रहता है, लेकिन अंदर से बहुत ही सॉफ्ट रहता है। आज हम 100% VEGETARIAN cutlet बना रहे हैं, जिसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स यूज की हैं और spices भी यूज किए हैं। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी vegetable cutlet.
उबले आलू, गाजर, हरे मटर, हरी मिर्च, अदरक पेस्ट, हल्दी, धनिया, cornflour, bread crumbs, green beans, नींबू, पत्ता गोभी, जीरा पाउडर, नमक, लाल मिर्च पाउडर, तेल। एक बाउल में हम सारी चीज़ें एक एक करते मिलाते जाएंगे। ये हमने बॉइल्ड मैश आलू लिए हैं। अब इसमें चॉप किए हुए गाजर डालेंगे, बीन्स, कैबेज यानी पत्ता गोभी, हरा धनिया, मटर मैश किए हुए। अब इसमें एक एक करते मसाले मिलाते जाएंगे। जीरा पाउडर, अदरक, हरी मिर्च कटी हुई, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक आपके हिसाब से। ऊपर से नींबू का रस डालेंगे। अब ये सारी चीज़ें अच्छी से मिक्स करनी है। अब हम कॉर्नफ्लोर का घोल बना रहे हैं।
जो हमने मिक्सचर तैयार किया था उसके अब छोटे छोटे पैटीज तैयार कर लेंगे। आपको जिस आकार के चाहिए उस आकार के आप बना सकते हो। इसके लिए मोल्ड्स भी मिलते हैं, मैंने तो गोल आकार के बनाए हैं। अब इसे हमने जो घोल तैयार किया था उसमें डुबोएंगे और ब्रेड क्रम्स से पूरी तरह से कोट कर लेंगे। अब हम इसको shallow fry करेंगे। चाहे तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हो। दोनों तरफ से अच्छे से सेक लीजिए। ये बाहर से तो बहुत ही क्रिस्पी लगेंगे और अंदर से एकदम सॉफ्ट। दोनों तरफ से हो जाने के बाद आप अब टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए। टोमेटो केचप के साथ एंजॉय कीजिए। Thank you for watching. Please like and subscribe.